स्पोली स्टिकर हाई नोबिता हाई जियान क्या तुम मिस्पक्ट स्कूल से आ रहे हो वेल तुम अभी कहा जा रही हो शिजुका मैं अपनी मॉम के साथ सूपर मार्केट जा रही हूँ क्यों है ना मॉम मैंने इससे कहा था कि अगर ये घर रुखना चाहे तो रुख सकती है पर इसने आने की जित की थी बाई नोबिता बाई बेटा मॉम मार्केट में जाकर वेसे हम क्या-क्या खरेदने वाले हैं क्या बात है देखो शिजुका की मॉम कितनी प्यारी है हाँ तुम भी कुछ सच-सच कह रही हो जियान अपना खयाल रखना थैंक्स तुम भी वही रुख जाओ नोबिता तुम घर आ गए हो मुझे ये बताना जरूरी नहीं समझा सॉरी मॉम मुझसे गलती हो गई तुम्हे इतनी देर कहा हो गई नोबिता अब ये मत कहना कि तुम अपना होमवक करना भूल गय थे और इसलिए स्कूल वालों ने तुम्हें स्कूल के बाद भी रुखने के लिए कहा बोलोा। नहीं मुझे रोका कया क्या क्योंक्ति मुझे जीरो मिला नोबिता। तो मुझे भी एहसास होता, अगर मेरी मॉम मुझे अच्छा बरताफ करती तो अगली बार में खूब जम कर महनत करता और अच्छे मास लाता हाँ, अरे नोबिता ये क्या कह रहे हो सुनो डोरिमॉन, क्या तुम्हारे पास कोई ऐसी चीज है जो मेरी मॉम को प्यारी और अच्छी बना दे मेरे पास ऐसी तो कोई चीज नहीं है, पर एक चीज है जिससे तुम जो कहोगे मॉम वही करेंगी इसे उनके माथे पर चिपका दो और फिरूने कुछ करने को कहो जो इसे उनके माथे पर चिपकाएगा, वो उसकी हर बात मानेंगी सच्मी, सुनो मॉम, मुझसे बात करने की ज़रूरत नहीं है, आज तुम्हे नाश्टा नहीं मिलने वाला है नोबिता, चाहे तुम कुछ भी कर लो, समझे क्या बात है मेरे प्यारे बेटे, की तो काम कर गया, मॉम मैं नाश्टा करना चाहूंगा एसी बात है तो मैं फोरन तुम्हारे लिए नाश्टा लगाती हूँ चेर पर आराम से बैठ जाओ जल्दी से अपना मूझ खोलो बेटा, मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी ये लो थोड़ा से और खाओगे, मैंने बहुत प्यार से तुम्हारे लिए बनाया है, चलो मूझ खोलो अरे नहीं, ये नोबिता तो कभी नहीं सुद्रेगा डोरे मॉन, मैंने तुम्हारा नाश्टा फ्रिज में रखा है, तुम खुद निकाल लो, ठीक है ना? हाँ, अच्छा ठीक है डोरे मॉन, मुझे अभी थोड़ा सा काम है, पर मैं चाहते हूँ कि तुम नोबिता को अपने हाथों से खाना खिलाओ, तुम ये कर दोगे ना, डोरे मॉन? हाँ, थांक यू सो मज बेटा नोबिता, अब तो तुम खुश हो ना? डोरे मॉन, आँ, ठीक है मेरे सरपर स्टिकर नहीं लगा है, इसलिए मुझे बुद्धू मत बनाओ, वैसे तुमें मज़ा आ रहा है, बताओ नोबिता सच्छ मे डोरे मॉन, बहुत मज़ा आया तो, कैसा लगा मेरा स्पॉल मी स्टिकर? बहुत मज़ेदार, क्या ये उनके सरपर ही लगे रहना चाहिए? नहीं, इसका असर अपने आप खत्म हो जाएगा और ये गिर जाएगा हाँ, राइड डोरे मॉन, क्या तुम मुझे एक और स्पॉल मी स्टिकर दे सकते हो? लोबिता, अब तुम इसे किस पर यूज करना चाहते हो? मैं इसे जियान को देना चाहता हूँ, अपनी ममी की डान सुनकर शायद इस सकत उसकी हालत भी बहुत खराब होगी जियान, कैसा चल रहा है? कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, मेरी मॉम मुझे पर खूब चिल लाई आज मुझे लग रहा था, मुझे भी डान पड़ी लेकिन तुम तो बहुत खुश लग रहे हो? क्यूंकि मैंने इसे यूज किया अरे ये क्या है? ये है स्पॉयल मी स्टिकर, मैंने इसे डोरे मॉन से लिया है क्या? लेकिन इसे इस्तमाल कैसे करते हैं? ऐसे करना जियान, इसे अपने मॉम के माते पर चिपका देना और फिर उन्हें कुछ भी करने को कह देना नो बिता, कितने अच्छे दोस्तों तो मुझे छोड़ो जियान, मुझे छोड़ो छोड़ो जियान मॉम, मेरी बात सुनिये प्लीज दिखता नहीं, मैं अभी काफी बिजी हूँ मॉम, प्लीज, क्या मैं इसे आपके मुझे परेशान मत करो, मैं बिजी हूँ जियान, समझे? मॉम लेकिन सुनियो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ तुम्हें एक बार में कोई बात समझ क्यों नहीं आती है जियान मैं कह रही हूँ ना मैं अभी बहुत बिजी हूँ तुम चप चप शॉप पर बैठो ठीक है मैं अभी आती हूँ देखा ना तुमने मेरी मॉम कैसे अपनी ही चलाती रहती है मेरी कभी नहीं सुनती जियान ये कुछ ज्यादा ही हो रहा है अरे छोड़ो इसकी परवा किसे है तो देखा तुमने डोरेमॉन जियान की मम्मी उससे बात तक करने को तयार नहीं है अच्छा और रही सही कसर स्कूल के बाद जो हमें रोका गया उसने पूरी कर दी शायद तो तुमने स्पॉयल मी स्टिकर का क्या किया वो मैंने उसकी बास ही छोड़ दिया उसकी मम्मी जब वापस घर आएगी तो फे ट्राय करेगा लेकिन कहीं वो कोई करबर ना कर दे पता नहीं नोबिता ने जो ये चीज दी है ये काम करेगी भी या नहीं अरे जयान तुम घर पर हो हाँ अरे सुनियो तुम बिल्कुल सही वक पर आए हाँ लेकिन क्यों ताकेशी जरा बताओ क्या तुम मेरे घर चलना चाहोगे ताकेशी इसे क्या हुआ मैं तुम्हें अपनी रिमोट कंट्रोल वाली कार और वीडियो गेम्स जो तुम चाहो उससे खेलने दूँगा अरे ये स्टेकर तो काम करता है अरे ये क्या किया तुमने ताकेशी तुम भी ना अब लाओ इसे मुझे दो अब मैं तुम्हारा बड़ा भाई बनकर तुम्हें दिखाऊंगा कि ये कैसे करते हैं समझ गए ना तुम क्या कहा बड़ा भाई हाँ तुम मुझे कुछ भी करने के लिए कहूं मैं तुम्हारे लिए जरूर करूंगा ठीक है तो अब मैं भी यही करूंगा तो मैं तुम्हें सिखाता हूँ रिमोट कंट्रोल वाली कार चलाने का सही तरीका अरे बड़े भाई इसे छोड़िये मैं कुछ और करना चाहता हूँ जैसे जैसे की क्या समझ गया तो तुम मेरे साथ सूमो रास्निंग खिलना चाहते हो क्यों है ना हाँ ठीक कहा अब समझ गये ना चलो शुरू करें ठीक है तो फिर शुरू करते हैं वाँ तुम वाकी बहुत स्वाब हो ये मेरे साथ ही क्यों होता है हे नोबिता मैंने सुना है कि तुमने ही जैन को वो अजीब सा सीकर दिया है मैंने सोचा नहीं था कि वो स्टिकर को तुम पर इस्वाल करेगा अब बहुत हो चुका बस ध्यान रखना कि तुम वो उससे वापस ले लो मुझे सुनियो से पता चला अगर तुम्हें गड़बड ही फैलानी है तो मेरा स्टिकर मुझे वापस करो सौरी मैं दरसल उसे ट्राय करना चाहता था अभी तक मैंने उसे मौम पर ट्राय नहीं किया था तो ठीक है तब तक मुझे वो वापस कर दो क्या तुम मुझे पर इतना भरुसा नहीं कर सकते नहीं ऐसा नहीं अगर ऐसा है तो ये लो जियान किस तरह का खेल तुम खेलना चाहती हो अपने बड़े भाई के सार चलो फ़र से मस्ती करने का मौका मिल गया तुम क्या करना पसंद करोगी जियान मुझे घोडा घोडा खेलना है ओके जियान हम घोडा घोडा खेलते हैं ठीक है बड़े भाई, अब मैं बैठने के लिए तैयार हूँ चल मेरे घोडे मुझसे यह नहीं होगा चियान चलो मेरे घोडे, आगे बढ़ो, गोशिश करो अरे ये क्या है, तुम तो अभी से ठक गए मेरे घोडे आम सॉरी चियान, फिर से ट्राइ करते हैं नहीं, अब छोड़ो, असल में अभी मुझे बहुत भूग लगी है बड़े भाई मुझे एक बगर और फ्रेंच फ्राइस खाने है, खाने है, खाने है मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन तुम बिल्कुल भी चिंदा मत करो जियान, मैं उसे अभी लेकर आता हूँ दूरी मौन एक बात बताओ, तुमने इसे अपने सर पर क्यों लगा रखा है उसे छोड़ो, मैं ये ले जा रहा हूँ, ओके नहीं, रुप चाओ, ये क्या कर रहे हो तुम मेरा प्यारा नन्ना जियान भूका है, समझे पर नो बिता, तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए है न पर वो मेरा प्यारा नन्ना सा छोटा भाई है, मैं चलता हूँ हे, तो तुम अपने पैसे खर्च क्यों नहीं करते जियान अरे तुम लेट हो, कहा रह गए थे I am very sorry जियान मेरा बगर और फ्रेंड फ्राइस कहा है चलो खरीते कोई बगर और फ्राइस नहीं खाएगा, समझे तुम क्या कहा तुमने जियान, मेरे स्टेकर मुझे आभी वापस करो अरे नहीं इसे मैंने, अभी अपनी मॉम पर यूज नहीं किया है डोरे मॉन जल्दी से स्टेकर को नोबिता के सर से उतारो नहीं, तुम खुदी उतार लो जो इसे लगाता है, वही इसे उतार सकता है बड़े भाई, तुम चाहते हो, मैं इसे उतार लो जैसे तुम्हारा दिल करे, वैसा ही करो मैं क्या चाहता हूँ, कैसा हो अगर जियान कि आज तुमने शॉप ठीक से सम्हा ली, बताओ मुझे अरे, अरे मॉम आप अरे मॉम आप तो जल्दी वापस आ गई ये स्टिकर आज इन पे लगाना ही है आज ये इतनी अच्छी तरह क्यों पेशा रहा है खेर छोड़ो, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ मैं ये इसलिए लाई हूँ क्योंकि मुझे पता है ये तुम्हें बहुत पसंद है क्या, क्या कहा मॉम इन्हें खाकर तुम्हारा दिमाग तेज चलेगा और फिर उसके बाद स्कूल में कभी तुम्हें डार्क नहीं पड़ेगी बेटा मॉम आप देखिएगा मैं सच में बहुत महनत करूँगा पेरेंस और बच्चों को एक दूसरे को समझना बहुत जरूरी है नो बिता थैंक यू, तुमने मेरी मदद की इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया येलो स्टिकर और येलो मीठे अखरोड डूरी मॉन मुझे लगता है मुझे भी मॉम को बिना स्टिकर की हांगी कहना चाहिए लेकिन नो बिता मुझे तो लगता है कि अभी तुम्हे थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए पर ऐसा क्यों? मैं बताता हूँ तुम जियान से भी जादा टेस्प में जीरोस लाते हो इसलिए